नवस्कार दोस्तों तो आज आपके लिए लेकर हम एक शांदार वीडियो जिसके अंदर हम सिखेंगे ये तीन सेंटेंसेज और इनकी साहिता से हम बनाएंगे टेली रूटिन में बनने वाले वे सभी सेंटेंसेज जो इस परकार से बोले जाते हैं तो देखिए यहां पर एक कंजेक्शन है और एक है फ्रेजल वर्ब इन दोनों की साहिता से ये तीनों सेंटेंस बनने वाले हैं और इन जैसे अनेकों सेंटेंस बनते हैं तो चलिए सीखते हैं कि किस प्रकार से इन दोनों कंजेक्शन और फ्रेजल वर्ब की साहिता से इस प्रकार की सेंटेंस बने जाते हैं मैं हूँ भावाई सिंग राजपुईत आप देख रहें के पीसी दफाइव एलिमेंट्स तो देखिए दोस्तों यहां पर एक तो वर्ड दिया है एक फ्रेजल वर्ब है गेट रीड़ और दूसरा यहां पर कंजेक्शन है इन और डू यहां पर इन और डू का मतलब होता है के लिए और गेट रीड़ आफ का मतलब है से चुटकारा पाना किसी चीज से चुटकारा पाना तो यहां पर एक वाक्य जो पहला वाक्य है उसमें एक अच्छा इंसान बनने के लिए तुम्हें अपने बूरी आदतों से चुटकारा पाना पड़ेगा अब इसको कैसे बनाएं देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है आपको यह जो चुटकारा पाने वाला वाक्य है इस तरह के वाक्य को आगे लेकर आना है तो हम लिखेंगे यूँ नेट टू गैट रीट ओफ यॉर बैट अब लगाएंगे कंजक्शन इन और दू इस तरह से कुछ आपका वाक्य बन जाएगा अब अगला वाक्य भी देखो इसी परकार का है कि एक सफल व्यापारी या सफल व्यावसाई बनने के लिए तुम्हें अपनी कमजोरियों से चुटकारा बाना पड़ेगा तो यह भी इसी तरह से बनेगा you need to get rid of your weakness in order to बिकम ए सक्सेस्फुल बिजनस्मेंट अब हमने अब तक दो वाक्य बना लिये अब जड़ा आप वीडियो को पोज़ करके ये तीसरा वाक्य बनाने की कोसिस करें और बनाने के बाद में देखें क्या कि ये सही किया है नहीं किया तो देखिए अब हम बनाते हैं एक विश्वास पात्र दोस्त बनने के लिए तुम्हें अपने जूटे पन से छुटकारा पाना पड़ेगा तो देखिए यू नेट टू गैट रीड़ यॉर टूट टूट लेस नेस इन ओडर टूट बिकम ए ए एफुल फ्रेंट तो दोस्तों इस तरह से हम इस तरह से वाक्यों का निर्मान करके हम अपने डेली रूटीन की इंग्रिस में इस तरह के वाक्यों को बोल सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगे तो सेयर केजिए, कमेंट केजिए, लाइक केजिए और चैनल को सब्सक्राइब केजिए थेंक्यों सो माच्च